Hi everyone, welcome to JR Tutorials. I am your friend Rahul Jaiswal. अब दोस्तों आप लोग ये सोच रहे होंगे कि आज मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, कॉमर्स के लेक्चर में बोला राहुल सर का क्या काम है। तो दोस्तों थोड़ा सा सब्र करो, सब चीज बताएंगे यार, टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। गौरव सर है साथ में, कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। आप लोग के कॉमर्स का लेक्चर आप जो देखने आए हो वही लेक्चर मिलने वाला है आज। लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट बातें आज मैं करने वाला हूं, वो पहले ध्यान से सुन लो। देखो यार, सबसे पहले तो आप सभी बच्चों को मैं दिल से thank you so much बोलना चाहूंगा कि आप सभी ने गौरव सर को बहुत अच्छा प्यार दिया, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया और हमारे कॉमर्स के लेक्चर्स को बहुत अच्छा आप रिस्पॉन्स दे रहे हो, तो thank you so much for that. लेकिन जो आप लोग डिमांड कर रहे थे कंटिन्यूअसली कि सर एसपी आ रहा है, ओसीएम आ रहा है, लेकिन जो तीसरा सब्जेक्ट था जो कि था हमारा प्यारा इकोनॉमिक्स, वो कब आएगा? तो कंटिन्यूअस आप लोग जो डिमांड कर रहे थे ना, तो गौरव सर से जब मैंने डिस्कस किया, मैं बोला सर अब तो बच्चों को देना पड़ेगा इकोनॉमिक्स यार, बहुत टाइम से डिमांड कर रहे हैं। तो फाइनली जो आप लोग का डिमांड था एंड जो वेट था वो आज पूरा होता है और आज आ चुका है फाइनली हमारा इकोनॉमिक्स का पहला चैप्टर का पहला लेक्चर वीडियो, जो कि गौरव सर कंटिन्यूस करेंगे। तो आपको कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं है, बचा है सिर्फ अकाउंट्स यानी बीके, तो वो भी आपको मिल जाएगा। लेकिन एक और चीज मैं आपसे पूछना चाहता हूं इसी वक्त कि आप लोग जो कॉमर्स के स्टूडेंट हो, आपने ऑप्शन में क्या रखा है, लाइक एसपी रखा है या फिर मैथ्स रखा है, तो मुझे आप कमेंट करके बताओ। ये कमेंट सेक्शन में मैं देखूंगा, अगर आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनके पास ऑप्शन में मैथमेटिक्स सब्जेक्ट अगर होगा तो मैं खुद मैथ्स पढ़ा सकता हूं। जैसे कि आपने अगर मुझे टेंथ, टेंथ स्टैंडर्ड तक पढ़ा होगा मेरे से, तो आप जानते हो कि मैं मैथ्स बहुत अच्छे से पढ़ा सकता हूं, तो मैं कॉमर्स का भी मैथ्स पढ़ा सकता हूं, कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो कमेंट कर देना, अगर ज्यादा कमेंट रहेंगे तो मैं खुद मैथ्स का कॉमर्स का स्टार्ट कर दूंगा। बाकी लेक्चर अभी गौरव सर कंटिन्यू करेंगे, तो बिल्कुल चिंता मत करना। अभी मैं यहां से जा रहा हूं, नहीं तो आप लोग बोलेंगे सर आ गए बस बोलने के लिए, तो टेंशन मत लो, अभी मैं जाता हूं। गौरव सर आप फटाफट से ले लो, तो thank you.
तो और दोस्तों कैसे हो यार, क्या हाल है? सभी की आवाज़ आ रही है एकदम बढ़िया से? चलिए स्टार्ट करते हैं, जिसका आप सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, इकोनॉमिक्स आज हम स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। बाकी मेरे एसपी एंड ओसीएम वाले बच्चे आप तो एकदम सेट हो, है ना। लेकिन अब जो हमारे बच्चे इकोनॉमिक्स के लिए तैयार थे, एकदम बेसब्री से इंतजार था आप लोगों का, है ना, आप कब से वेट कर रहे थे हमारे चैनल JR Tutorials पे। तो आज दोस्तों हम इकोनॉमिक्स को स्टार्ट करने वाले। आज लेसन नंबर वन है, लेक्चर नंबर वन है, थोड़ा सा डिफिकल्ट जाएगा, कोई बात नहीं यार, क्योंकि इलेवेंथ का इकोनॉमिक्स है, ईजी तो होगा नहीं, मेहनत करनी है हमें, साथ में करेंगे ना, कोई दिक्कत है नहीं ना। और जो बच्चे मुझे ओसी एंड एसपी में जैसे पढ़ाते हुए देखा है, हम वैसे ही मेहनत के साथ इकोनॉमिक्स को भी स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना दोस्तों, स्टार्ट करें। लेकिन हाँ दोस्तों, हमारे जो बच्चे हैं ना, मेरे साथ चार मंत्र गाते, बच्चे कह रहे सर क्या बात कर रहे हो, हम तो आपको इकोनॉमिक्स वाले स्टूडेंट है, जरा हमें भी बताओ चार मंत्र क्या है सर। देखिए आपको लाइक करना है, जो आप करने वाले हो, है ना, आपको मजा आएगा चैप्टर में साथ साथ पढ़ने को, है ना, आपको शेयर करना है दोस्तों, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, सब्सक्राइब करना आपको चैनल को, ठीक है दोस्तों। क्या आपने तो कर रखा है यार, ऑब्वियसली अब तक तो कर रखा है, बाकी कोई नए बच्चे आए तो आपको पता ही हम एजुकेशन रिलेटेड वीडियोस डालते हैं। बाकी दोस्तों अब यार देखिए, आपको अगर कोई डाउट वगैरह होगा तो मेरा इंस्टाग्राम आईडी है गोल्डी अंडरस्कोर, सर का इंस्टाग्राम आईडी, आप सर को जाके टेक्स्ट करो, मुझे जाके टेक्स्ट करो, ठीक है। आपके लिए हम लगे हुए हैं, बस आपको क्या करना है, साथ में पढ़ाई करना है। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई समय वेस्ट किए अब सीधा चलते हैं लेसन पे, है ना। एकदम एक्साइटेड हो इकोनॉमिक्स पढ़ने के लिए। बच्चा कह रहा है सर बस इसी दिन का तो इंतजार था। ठीक है भाई, आपके इंतजार को खत्म करते हैं। यहाँ पे लेसन नंबर वन दोस्तों देखिए, पूरा ध्यान यहाँ पे चाहिए मेरे को, सभी का ध्यान यहाँ पे फुल फोकस के साथ देखेंगे। Basic concepts in economics, मतलब कि सर क्या हम फर्स्ट लेसन में ये जानेंगे कि कुछ बेसिक कंसेप्ट्स के बारे में इकोनॉमिक्स में हम क्या सीखने वाले हैं पूरे इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ, आज से हमारी लाइफ क्या होगी इकोनॉमिक्स के थ्रू, क्या हम उसके कुछ बेसिक कंसेप्ट्स ये लेसन में सीखने वाले? बिल्कुल दोस्तों, लेकिन ये जो लेसन है ना बहुत ईजी है, लेकिन आपको थोड़ा सा डिफिकल्ट जा सकता है। पता है क्यों? यार तुम तो पहले हार मान गए, लास्ट में सीखेंगे ना। चलिए ध्यान दीजिए, यहाँ पे लास्ट तक बताऊंगा ये डिफिकल्ट क्यों जाएगा। यार आप साथ ही साथ खुद समझते जाओगे, टेंशन ना लो, आप स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, आपको भी पता होगा दो तरीके के साइंस होते हैं। बच्चा कह रहा है सर आप साइंस सिखा रहे हो, हमने तो कॉमर्स लिया था। अरे पूरा सुनो ना यार, दो तरह के साइंस होते हैं, जिसमें पहला है दोस्तों नेचुरल साइंस और दूसरा है दोस्तों सोशल साइंस। अब नेचुरल साइंस आपको पता है ये कुछ ऐसी लॉज है जो कि ना दोस्तों यूनिवर्सली एप्लीकेबल है। बच्चा कह रहा है हाँ सर टेंथ तक तो वही पढ़ते आए हैं, जैसे कि सर मैथमेटिक्स में कुछ था वो फॉर्मूलाज वगैरह, फिजिक्स में हो गए, केमिस्ट्री में हो गए, सर प्लीज ये मत सिखाना सर। अरे नहीं सिखाऊंगा, इकोनॉमिक्स डिफरेंट है मेरे दोस्तों। देखिए ये था दोस्तों नेचुरल साइंस, लेकिन अब सोशल साइंस के बारे में अगर हम जाने तो ये एक साइंस है, लेकिन दोस्तों इस साइंस में ना आप पता है क्या करते हो, आप करते हो दोस्तों लोगों को समझते हो, उनकी स्टडी करते हो, study of people in society, मतलब वो इंसान, वो जो लोग हैं ना यार, ये सोसाइटी में, ये कंट्री में ये रहते हैं, ये कैसे रहते हैं, इनका खर्चा कितना होता है रहने का, ये अपने खर्चे, इनके जो वांट्स है जिसे कहते हैं, है ना, ये ये वांट्स को पूरी कैसे करते हैं, ये जो पैसा आता है ये कहाँ से आता है, ये पैसा बनता है तो कहाँ से बनता है, ये पैसा डिस्ट्रीब्यूट होता है तो कहाँ से होता है, क्या इसके पीछे कोई एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है कि नहीं, वो सब दोस्तों इकोनॉमिक्स में होता है। और वो सब दोस्तों किसका पार्ट है पता है, वो है पार्ट है सोशल साइंस का। कोई दिक्कत आई अब तक? कुछ एकदम आसान था। अब बच्चा यार है सर क्या हम ये मान ले कि इकोनॉमिक्स जो है ना सर, ये इकोनॉमिक्स जो आपने लिखा है यहाँ पे सब्जेक्ट का नाम, ये किसका पार्ट है दोस्तों? ये आप खुद बोलोगे ये पार्ट है सोशल साइंस का। मतलब कि दोस्तों जो इकोनॉमिक्स है ना वो एक इंसान, एक लोगों के बिहेवियर पे स्टडी करता है। एकदम रेडी? चलिए आगे चलते हैं फटाक से और ये लेसन को ना एकदम बढ़िया तरीके से समझेंगे और अच्छे मार्क्स लाना अब आपकी ड्यूटी है भाई साहब, ठीक है। चलिए मीनिंग ऑफ इकोनॉमिक्स, चलिए मीनिंग समझते हैं। सर इकोनॉमिक्स होता क्या है, आपने ले तो लिया, अब इलेवेंथ में सब्जेक्ट भी है, अब इसको पढ़ना भी तो पड़ेगा, उसका चलिए जानते हैं मीनिंग क्या है। देखिए दोस्तों मीनिंग इज सोशल साइंस, हाँ हाँ सर अभी हम समझ के आए। उसके बाद दोस्तों इकोनॉमिक्स ये वर्ड कहाँ से आया, कभी आपने सोचा होगा दोस्तों ये जो वर्ड है ना ये एक ग्रीक वर्ड है।
ठीक है, ये कहां से डिराइव हो गया, कहां से डिराइव आया गया है, मतलब कहां से अपन ने पिक किया है। ये हमने दोस्तों पिक किया है ग्रीक वर्ड से। ग्रीक एक नेशन है, ग्रीक वहां से जो वर्ड आया है जिसको कहते हैं दोस्तों ओइकोनोमिया। क्या कहते हैं, कैसा नाम है, ओइकोनोमिया। इसका मतलब दोस्तों मैनेजमेंट ऑफ हाउस होल्ड। मतलब कि दोस्तों इकोनॉमिक्स एक ऐसा वर्ड है जिसका मतलब होता है कि आपको मैनेज करना है, आपको देखना है कि भाई साहब क्या चल रहा है एक पूरी सोसाइटी में। ये एक हाउस होल्ड यानी कि एक पूरी सोसाइटी, कितने भी लोग, कितने भी फर्म में कितने लोग हैं, उन सबका स्टडी करना। कैसे स्टडी करना ये सब तो हम आगे सीखेंगे, लेकिन फिलहाल आप ये समझे ना कि आपको स्टडी करना है, है ना, उसके बिहेवियर को स्टडी करना है। ठीक है, चलिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, एक इकोनॉमिक्स का डेफिनेशन है, ये डील करता है, it deals with human beings. हाँ हाँ, हम इतने देर से सीखते आ रहे हैं कि वो ह्यूमन बींग्स के बिहेवियर को स्टडी करता है, लेकिन सर कैसा बिहेवियर, वो ऐसा क्या कर रहा है जो इकोनॉमिक्स को स्टडी करना पड़ रहा है। देखिए क्या करता है, it deals with human beings to satisfy unlimited wants with limited resources. अब आप, आप मुझे एक बात बताओ, आपकी जो वांट्स है, है ना, कोई आपकी क्या वांट्स है? बच्चा कह रहा है सर मुझे एक घर चाहिए, एक गाड़ी चाहिए और एक बाइक मिल जाएगी तो बस, इससे ज्यादा मुझे सर कुछ नहीं चाहिए। अब मैंने चलिए आपको ये तीनों दे दिया, क्या आप उसके बाद बोलोगे ना सर ये घर तो छोटा सा है, एक थोड़ा सा बड़ा घर दिला दो, ठीक है। फिर आप बोलोगे चलिए मैंने आपको बड़ा घर दे दिया, थोड़ा सा बड़ा घर दे दिया। फिर बच्चा कह रहा है सर आपने मुझे पहले बीएमडब्ल्यू दी थी ना सर, अब थोड़ा सा लैम्बोर्गिनी में घूमने का मन कर रहा है, प्लीज दिला दो ना सर प्लीज। देखा, अब जैसे कि मैंने आपको कुछ एक चीज दी, उसके बाद आपको कुछ और चाहिए, है ना, आपकी इच्छा और बढ़ते जा रही है। दोस्तों इसे कहते हैं अनलिमिटेड वांट्स। आपको भी पता है कि एक ह्यूमन बीइंग है, अगर वो छोटी सी चीज में कभी भी संतुष्ट नहीं होता, उसे लगता नहीं यार लाइफ में हमें और कुछ अचीव करना है, लगता है कि नहीं। अगर कोई ऐसा इंसान है जो छोटे से भी अचीवमेंट में खुश हो जाता है, बोलता है बस मेरे लाइफ का मकसद पूरा हो गया, तो वो एक नहीं है यार, वो अच्छा इंसान नहीं है। कभी भी एक इंसान को कैसा होना चाहिए दोस्तों, एक रैशनल इंसान कैसा सोचता है, अभी मैं यहाँ पहुंचा हूं ना, अभी तो मुझे यहाँ पहुंचना है, एकदम आसमान में, आसमान छूना है मुझे अचीवमेंट्स के साथ, है ना, आपकी सोच ऐसी होनी चाहिए। तो इकोनॉमिक्स ये लोगों के बिहेवियर को स्टडी करता है कि कैसे एक इंसान अपने अनलिमिटेड वांट्स को limited resources, limited resources sir यानी कि क्या, यानी कि कैपिटल, यानी कि वेल्थ, यानी कि मनी। इसका मतलब सर यानी कि आपके पास कितने पैसे हैं, आप कितने पैसे बनाते हो, आप कितना पैसे जनरेट करते हो, कहां से लाते हो, कितनी मेहनत करके लाते हो, कितना उसमें एक्सपेंस लगाते हो। एक्सपेंस यानी कि अरे एजुकेशन लेने के लिए आप क्या लगता हो, पैसे लगता है ना, तभी आपको एजुकेशन मिलती है, आप फिर उस एजुकेशन से आप पैसे कमा रहे हो, है कि नहीं। तो यहाँ पे क्या ये सब चीजें दोस्तों कौन करता है स्टडी, इकोनॉमिक्स स्टडी करता है। आप सब इसमें सीखेंगे कि कैसे। बच्चा कह रहा सर क्या हमें एक एक इंसान को स्टडी करना पड़ेगा क्या? नहीं नहीं नहीं, टेंशन मत लो, अभी तुम छोटे हो, अभी तुम इलेवेंथ में हो, अभी हमें सिर्फ जानना है कि ये वर्ल्ड, ये इकोनॉमिक्स की दुनिया वर्क कैसे करती है। तैयार? तो ये था फर्स्ट स्लाइड, हमने कुछ बेसिक चीजों के बारे में जाना दोस्तों। मजा आ रहा है कि नहीं? मेरे को तो बहुत मजा आया। चलिए अगले पे चलते हैं ना।
अब देखिए आपको आपको पता है दोस्तों इकोनॉमिक्स, यहाँ पे ना दोस्तों कुछ ऐसे बहुत बड़े बड़े इंसान थे जिसको इकोनॉमिस्ट कहते हैं, वो लोग है ना अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू रखे सर, किसके बारे में, इकोनॉमिक्स के बारे में रखे, ठीक है। तो पहला जो हम इंसान के बारे में पढ़ने वाले बहुत बड़े व्यक्ति हैं जिनका नाम है कौशल्या जी ने, इनने क्या करा दोस्तों, इकोनॉमिक्स के ऊपर कुछ अपने पॉइंट्स रखे। अब दोस्तों कौशल्या जी को हम चाणक्य के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, ये तो आपने जाना ही है ना, सबने सुना है इनके बारे में, कितने महारथी थे, ये इतने टैलेंटेड इंसान थे। अब देखिए दोस्तों, चलिए समझते हैं पहले, बहुत आसान है, बहुत आसान है, ध्यान दो। ये कहते हैं दोस्तों अर्थशास्त्र is a treatise on, is a treatise on क्या, ऑन पॉलिटिकल इकोनॉमी। ओके, समझते हैं इसको अपने अपने तरीके से समझते हैं। देखिए पहले अर्थशास्त्र, सर कुछ नहीं समझा इनने ना, ये जो कौशल्य जी इनने ना इस वर्ड को दो पार्ट में डिवाइड कर रखा है। पहले तो लिखा है अर्थ को, अर्थ को क्या डिवाइड कर रखा है, वेल्थ। अर्थ यानी कि वेल्थ, वेल्थ यानी कि सर कितना दोस्तों, वेल्थ यानी कि आपके पास जितनी भी प्रॉपर्टी है ना, जितनी भी भाई सब जो, जो लगाना लगा लो, जितनी भी प्रॉपर्टी स्टार्ट टू एंड आप बना सकते हो दोस्तों, उसे कहते हैं वेल्थ। एकदम क्लियर, आगे तक ये वर्ड आएगा। अरे वेल्थ आसान है ना, आपकी वेल्थ क्या है, यानी कि आपकी पूरी नेट टर्न ओवर, कितना आप लास्ट आपके हाथ में पैसा आता है, बस वो आखिरी पैसा जो है ना उसे कहते हैं दोस्तों वेल्थ। याद रखना है, कोई बच्चा नहीं भूलेगा। अपन एकदम सिंपल लैंग्वेज में बात किया है, टेंशन मत लो, आगे तो एकदम डिटेल में समझने वाले। उसके बाद देखिए दोस्तों, अर्थ का मतलब होता है वेल्थ, ओके सर। सर शास्त्र का मतलब होता है साइंस, और साइंस यानी कि आपको पता है ना, एक ऐसे लॉज जो मतलब ह्यूमन बिहेवियर के लॉज जो पूरी दुनिया में एप्लीकेबल होते हैं, यूनिवर्सली एप्लीकेबल होते हैं। हमने इतने टाइम तक साइंस में पढ़ते आए फर्स्ट टू टेंथ, है ना। तो बस ये दोस्तों कि जो कौशल्य जी है, ये अर्थशास्त्र इनने दिया है, ये कहते हैं कि जो वेल्थ है ये साइंस है, ये एक बहुत दोनों मिक्स है, ये दोनों एक साथ चलते हैं जब एक हम इकोनॉमिक्स की बात करते हैं, ऐसा ये कह रहे हैं। और ट्रीटीज मतलब कि दोस्तों इनने एक ऐसा आर्टिकल लिखा है जिसमें इनने बताया है कि इकोनॉमिक में वेल्थ और साइंस बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ये ऐसा बस कह रहे, कुछ था डिफिकल्ट था इसमें नहीं ना। और ये इनने पॉलिटिकल इकोनॉमी के बारे में बताया। ठीक है सर, कोई दिक्कत आई नहीं, कितना आसान है, कुछ हार्ड लगा इसमें, सिर्फ वेल्थ और साइंस इनने बारे में बात की। किसके बारे में जब ये समझा रहे थे, जब ये सर पॉलिटिकल इकोनॉमी के बारे में समझा रहे थे। ठीक है सर समझ गया। अब सर आगे का बताओ। ओके देखिए ये दोस्तों इनने कुछ की पॉइंट्स, इनके जब इनने डेफिनेशन दी थी, इनने अपने कुछ बात रखी, तो उसके बारे में कुछ की पॉइंट्स है, चलिए हम पढ़ते हैं। इसमें दोस्तों पहला है क्रूशियल रोल ऑफ गवर्नमेंट। ये कहते हैं दोस्तों जब हम एक इकोनॉमिक्स की बात करते हैं ना, तो उसमें गवर्नमेंट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं लोग। आप सोचोगे ना भी कि हाँ सर गवर्नमेंट का रोल तो प्ले हो गई, क्योंकि सर यहाँ पे पैसे का इन्वॉल्वमेंट है, कितने लोग पैसे का फ्रॉड कर सकते हैं, किसी के साथ धोखा कर सकते हैं, कोई human behaviour sir by chance गलत जगह से पैसे कमा रहा है तो गवर्नमेंट की ड्यूटी उसको रोकने का। हाँ सर ये एकदम सही कह रहे, कौशल जी जो है एकदम सही कह रहे, सही कह रहे कि नहीं आप ही बताओ, है ना, गवर्नमेंट का कितना बड़ा रोल है। ठीक है चलिए फर्स्ट पॉइंट से हमने थोड़ा सा रिलेट किया, focus on relation of wealth. हाँ हाँ मतलब ये कह रहे कौशल्य जी जो कह रहे, इनने डेफिनेशन में हमने देखा ना कि ये कह रहे थे वेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, वेल्थ यानी कि एक इंसान के पास स्टार्ट टू एंड कितना पैसा है, सब सब जोड़ लो, सब जोड़ लो, और जो आखिरी पैसा होगा ना वो उसकी वेल्थ होगी। पूरा मिला के टोटल जब हम करते हैं उसे कहते हैं दोस्तों वेल्थ।
Need for efficient administrative for good governance. अब जैसे आपको पता ही है, कौशल्य जी कहते हैं कि गवर्नमेंट का रोल बहुत इंपॉर्टेंट प्ले करता है, तो ये कहते हैं जो गवर्नमेंट है ना उनको चलाने वाले भी ना बहुत अच्छे लोग होने चाहिए, तो अभी एक गवर्नमेंट जो है ना बहुत अच्छा काम करेगी। ठीक है कौशल्य जी, ये हमें कोई डिफिकल्ट नहीं लगा, ये तो आसान सा था। उसके बाद दोस्तों देखिए compliance of political ideas in Arthashastra, मतलब कि दोस्तों ये कह रहे हैं कि सब, जैसे देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, पॉलिटिकल आइडियाज, आपके पॉलिटिकल आइडियाज कुछ और होंगे, किसी और पर्सन का political opinion, political opinion, political advices कुछ अलग होंगी, सभी का वो लोग ने, हाँ आप, अच्छा आप ये कहते हो पॉलिटिकल, पॉलिटिक्स के बारे में, ओके ओके, आप ये कहते हो, अच्छा उनने सबकी राय ली और जब ये सभी के राय को एक साथ लाया, इसे कहते हैं दोस्तों कंपाइल करना, कंप्लायंस कहना इसे कहते हैं। यहाँ पे देखिए दिखा है कंप्लायंस ऑफ पॉलिटिकल आइडियाज, मतलब सबके बारे में इनने कुछ कुछ थोड़ी थोड़े लोगों से राय ली और इस राय को दोस्तों इनने अपने वेल्थ एंड साइंस की जो डेफिनेशन इनने लाया है ना पॉलिटिकल इकोनॉमी के बारे में, उसको यूज करी। कोई दिक्कत है? कोई बात नहीं। देखिए दोस्तों वैसे ना ये कौशल्या व्यूज पे ना क्वेश्चन बनना बहुत मुश्किल है, यहाँ से क्वेश्चन आता है एग्जाम में, ऐसा बहुत डिफिकल्ट, मतलब बहुत मुश्किल ही है, मतलब कि यार यहाँ से तो क्वेश्चन नहीं आएगा। लेकिन ये आपकी बुक में पता है क्यों दिया है, ये चाहते हैं पहले आप एक इकोनॉमिक्स को ना स्टडी करें, इसका मतलब जाने। ऐसा ये समझिए कि सिर्फ आप ही नहीं हो जो इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हैं, ये इकोनॉमिक्स जो है ये बहुत सालों से चलते आ रहा है और जो इतने साल से चलते आ रहा है ना दोस्तों, तो ये सभी ने अपने अपने कुछ पॉइंट ऑफ व्यू रखे हैं इकोनॉमिक्स के ऊपर। अब कोई आप ये मत सोच के चलना कि यार ये एग्जाम में आएगा, मुझे सर ये क्या पूरा याद करना पड़ेगा, नहीं, फिलहाल ना फर्स्ट लेसन चल रहा है ना, आप पूरा जो इन्हें लिखा है ना अब बस वो समझिए। जब लास्ट चैप्टर, जब लास्ट लेसन में हम लास्ट लेक्चर में आएंगे ना हम इस लेसन नंबर वन के, तब मैं ही आपको बताऊंगा कि कहाँ से क्वेश्चन पिक हो सकते हैं, आप उसकी टेंशन मत लो। फिलहाल आपको सिर्फ और सिर्फ कंसेप्ट पे ध्यान देना है। चलिए अब हम कुछ और डेफिनेशंस पढ़ते हैं जो एकदम बहुत बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट के बारे में है। देखिए चाणक्य जी एक इकोनॉमिस्ट नहीं थे, लेकिन दोस्तों यहाँ पे आप जिसके बात करेंगे हम ये सारे इकोनॉमिस्ट हैं, बहुत बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट हैं, इनने काफी सारे डेफिनेशंस दी गई है। स्टार्ट करें, मजा आएगा। चलिए पूरा ध्यान यहाँ पे। चलिए एडम स्मिथ, पहले हम डेफिनेशन के बारे में जानकारी, जिस इंसान के बारे में जानेंगे हम, जिस पर्सन ने डेफिनेशन दी थी उनका नाम है दोस्तों एडम स्मिथ। ओके सर समझते हैं। इनने दोस्तों एडम स्मिथ जो है इनने डेफिनेशन दी थी wealth oriented definition of economics, मतलब कि इनने क्या करा, वेल्थ को ध्यान में रखते हुए इकोनॉमिक्स के लिए एक डेफिनेशन दी। कोई दिक्कत आई नहीं सर, समझ आ। उसके बाद दोस्तों देखिए एडम स्मिथ को फादर ऑफ इकोनॉमिक्स भी कहते हैं। बच्चा कह रहा सर क्या बात कर रहे हो, ये इतने बड़े इंसान थे। हाँ हाँ बिल्कुल सर। बच्चा कह रहा है सर इन्हें फादर ऑफ इकोनॉमिक्स क्यों कहते हैं? देखिए यार ऑब्वियस सी बात है, इनने एक मेजर रोल प्ले किया होगा इकोनॉमिक्स के सब्जेक्ट को इंट्रोड्यूस करने के लिए। सिर्फ आपका सब्जेक्ट ही नहीं, इकोनॉमिक्स ये टर्म को पूरी दुनिया में लाने के लिए, है ना, हर एक इंसान जाने इसके बारे में, इनका एडम स्मिथ जी का एक बहुत बड़ा सा रोल प्ले किया होगा यार, तभी तो इन्हें फादर ऑफ इकोनॉमिक्स कहते हैं ना।
है ना। ऐसे हर किसी को थोड़ी ना कहते हैं फादर ऑफ इकोनॉमिक्स, मतलब कि पूरे इकोनॉमिक्स का जो फादर है, ये एक ऐसे इंसान है जिनकी वजह से आज इकोनॉमिक को इतना बड़ा नाम मिला है, इतना बड़ा स्टेज मिला है। जब आज इसको लोग स्टडी कर रहे हैं तो कुछ बड़ी बात होगी ना, इसलिए इन्हों कहते हैं फादर ऑफ इकोनॉमिक्स। किन्हें कहते हैं? एडम स्मिथ, ठीक है। कभी नहीं भूलना है, याद रखना। इकोनॉमिक्स में कुछ डेफिनेशंस के बारे में आए, ऐसा लिख के आ जाने का। इकोनॉमिक्स मतलब ये father of economics Adam Smith, बस भाई साहब देखिए टीचर इंप्रेस हो जाएगा, सही बता रहा हूँ। चलिए ठीक है, इनके डेफिनेशन पे ध्यान देते हैं अभी। ये क्या कहते हैं? ये कहते हैं कि economics as a science of a wealth. ये कहते हैं कि इकोनॉमिक्स जो है ना दोस्तों, ये है साइंस ऑफ वेल्थ, यानी कि वेल्थ जो आप कमा रहे हो वो कैसे कमा रहे हो, इसके पीछे ना एक साइंस का रोल बहुत प्ले करता है। बच्चा कह रहा सर साइंस, क्या मुझे साइंस लेना चाहिए थी? अरे नहीं मेरे भाई, ये यहाँ पे ध्यान दो, economics as a science of a wealth, यानी कि दोस्तों एक वेल्थ को कमाने के लिए एक साइंस का बहुत बड़ा रोल प्ले होता है। दोस्तों यहाँ पे साइंस मतलब वो वाला साइंस नहीं, फिजिक्स केमिस्ट्री नहीं, यहाँ पे साइंस मतलब कि एक ऐसे लॉज है, एक ऐसा तरीका है, अगर आपको वेल्थ कमाना है ना तो आपको वो तरीके को फॉलो करके ही कमाना है। क्योंकि आपको भी पता है दोस्तों साइंस यानी कि कुछ ऐसे लॉज जो कि पूरी दुनिया में एप्लीकेबल है, हाँ ना, ठीक है ना सर, कोई बात नहीं। तो मतलब कि मतलब सर आप ये कह रहे हो क्या सर, एक सेकंड, आप मतलब ये कह रहे हो कि वेल्थ कमाने के लिए ना आपको कुछ लॉज फॉलो करने पड़ेंगे, उसके बाद ही आप वेल्थ कमा पाओगे। हाँ सर ये तो हमें पता था ना, गवर्नमेंट हमें कितने सारे रोल्स लॉज लगाते हैं, याद है कि नहीं? चलो रोल्स बोल रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे चलिए की पॉइंट्स पे ध्यान दे, है ना। चलिए पहले दोस्तों non intervention of a government, ए लो क्या बात कर रही है, ये कह रहे हैं अंकल हमारे कि गवर्नमेंट का इंटरवेंशन, क्या बोल रहा हूँ मैं, इंटरवेंशन नहीं होता है। इंटरवेंशन यानी कि दोस्तों पार्टिसिपेशन नहीं सर, होता है यार, क्या बात कर रहे हो sir. Non intervention of government, sir government तो पार्टिसिपेट करती है एक इकोनॉमी में, कि वो लोग वेल्थ देखते हैं ना कि इकोनॉमी की वेल्थ जो लोग कमा रहे हैं, कैसे कमा रहे हैं, किस तरीके से कमा रहे हैं। सर मुझे तो एडम स्मिथ की फर्स्ट पॉइंट वाली जो डेफिनेशन है ना, ये थोड़ी सी गलत लगती है। कोई बात नहीं, ये आपका पॉइंट ऑफ व्यू है, लेकिन एडम स्मिथ अंकल ने क्या बोला था ये हमें ध्यान रखना है। देखिए दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन बनना मुश्किल है। अरे जब क्वेश्चन बनेगा तो मैं आपको बताऊंगा ना, फिलहाल आप लोग सिर्फ कंसेप्ट पे ध्यान देना है, ठीक है। कोई बच्चा ही नहीं कहेगा सर यहाँ से पढ़ना क्या है हमें नहीं समझा। आज जो हम कर रहे हैं ना ये आपको सिर्फ रीड मारना है, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिए, कैपिटल एंड वेल्थ अक्यूमुलेशन, इसका मतलब दोस्तों यहाँ पे ना जो कैपिटल है और वेल्थ है, ये इनकी डेफिनेशन में बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। कैपिटल यानी कि दोस्तों आपके पास कितने प्रॉपर्टीज है, आप कितने पैसे ला रहे हो एक बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, जहां से आप बिजनेस स्टार्ट करोगे फिर आप उस बिजनेस से पैसे कमाओगे और ओवरऑल आपका क्या बनेगा, वेल्थ। तो ये कैसे आप जनरेट करते हो ये उन सब की बात कर रहा हूं। उसके बाद दोस्तों देखिए natural law in economic affairs. हाँ हाँ सर ये तो हमने जाना, ये तभी तो इकोनॉमिक्स को साइंस कह रहे हैं, है ना। ये थर्ड पॉइंट में देखो natural laws in economic affairs, ये कह रहे हैं कि अगर आपको इकोनॉमिक्स को स्टडी करना है तो यहाँ पे ना साइंस का बहुत ज्यादा मेजर रोल होता है। साइंस में जो लॉज लिखे गए हैं जो यूनिवर्सली एप्लीकेबल होते हैं, ये सब लॉज दोस्तों हमें इकोनॉमिक्स में भी एप्लीकेबल होते हुए दिखते हैं। कोई बात नहीं, ये सिर्फ इनने डेफिनेशन दी है, हम इस डेफिनेशन को तोड़ के समझने की कोशिश कर रहे हैं।
है ना। आपको क्या लगता है एग्जाम में चार मार्क का क्वेश्चन आएगा कि एडम स्मिथ ने क्या कहा था उसके डेफिनेशन में, जरा सा बताओ? अरे नहीं आएगा ये, लेकिन चाहते हैं, ये सब्जेक्ट आपको चाहता है कि आप इकोनॉमिक्स के बारे में समझो कि ये सब्जेक्ट आपको बताना क्या चाह रहा है, आपको सिखाना क्या चाह रहा है, ठीक है। इसके बाद देखिए दोस्तों डिवीजन ऑफ लेबर। हाँ हाँ, मतलब कि ये कह रहे हैं दोस्तों, अब आपको भी पता है, याद करो एक बिजनेस में, है ना, चलाने के लिए क्या क्या लगता है, चलिए आप बताइए। बच्चा कह रहा है सर देखिए बिजनेस को चलाने के लिए कैपिटल लगता है, जिसको पैसे वगैरह कहते हैं, पैसे प्रॉपर्टी ये सब मिलाकर कैपिटल कहते हैं ना। हाँ सर, तो कैपिटल तो मतलब बिजनेस को चलाने के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सर कैपिटल चाहिए, सर लैंड चाहिए, आपका बिजनेस चलेगा कहाँ, उसके लिए लैंड भी तो चाहिए ना सर। ओके, उसके बाद बच्चे क्या कह रहे हैं, हाँ हाँ बोलिए बोलिए, ओके क्या कह रहे हो, मशीन चाहिए, ओके वेरी गुड, ठीक है, तीन चीजें आपने एकदम सही बताई। लेकिन जो आखिरी चीज है दोस्तों वो है लेबर। अब आप मुझे एक बताओ, एक बात बताओ, मशीन को चलाने के लिए कुछ लोग लगेंगे ना, ऐसा भी नहीं कि सारी ऑटोमेटिक हो गई, नहीं भाई, आजकल 80% जो मशीन्स होती है उसको चलाने के लिए लोग लगते हैं। तो बस वही है डिवीजन ऑफ लेबर। आपको जो आपके पास लेबर होगा, आपके पास जो वर्कर होंगे, आपको उनका अच्छे से डिवाइड करना है और सबको अपना अपना काम अच्छे से बता देना है। तो बस, और उसके बाद जब वो मेहनत करेंगे काम आएगा, इन द एंड आपको क्या मिलेगा, पैसा मिलेगा ना। तो बस यहाँ पे वो पैसे के ही इन द एंड बात आता है। ये क्या कहता है, कौन ऐसा कहता है, एडम स्मिथ अंकल कहते हैं। ठीक है सर, कोई बात नहीं, ऐसा कुछ डिफिकल्ट नहीं लगा, हमने थोड़े थोड़े कुछ नए कंसेप्ट को जाना है ना, और कुछ समझा कि हाँ ये एडम स्मिथ अंकल इकोनॉमिक्स क्या होता है ये हमें समझाने की कोशिश कर रहे हैं, है ना। चलिए अब अल्फ्रेड मार्शल अंकल के बारे में जानते हैं, जानते हैं, जानते हैं, ठीक है। ये क्या कहता है, ये वेलफेयर ओरिएंटेड डेफिनेशन ने दी है। चलिए फटाफट से खत्म करते हैं यार, इजी है, सिंपल है। देखो, economics is a study of a mankind in ordinary business of life. हाँ, मुझे इनकी डेफिनेशन ना दोस्तों बहुत अच्छी लगी थी थोड़ी सी, मतलब as compare to Adam Smith. बच्चा कह रहा है सर फिर एडम स्मिथ को फादर ऑफ इकोनॉमिक्स क्यों कहते हैं? यार एडम स्मिथ ने ना दोस्तों सिर्फ इकोनॉमिक्स का ही डेफिनेशन नहीं, एडम स्मिथ अंकल ने बहुत सारे डेफिनेशंस दिए हैं। अभी तो तुम इकोनॉमिक्स का फर्स्ट लेसन पे हो, लास्ट लेसन तक आओगे तो ये अल्फ्रेड मार्शल अंकल हो गए और एडम स्मिथ अंकल हो गए, भाई इनके बारे में तुम सुनते ही रहोगे, ठीक है। तो इसलिए इनको फादर ऑफ इकोनॉमिक्स कहते हैं। चलिए ये क्या है दोस्तों, अल्फ्रेड मार्शल कहते हैं कि economics is a study of a mankind in ordinary business of life. मतलब कि सर इकोनॉमिक्स एक ऐसा हम स्टडी करते हैं एक इंसान के बिहेवियर को, वो अपने दिन भर में क्या करता है। बिल्कुल, ये कौन कहता है, अल्फ्रेड मार्शल कहता है। आपको सिर्फ समझना है, ये आपको याद नहीं करना है, एकदम क्लियर। आज समझो, फर्स्ट लेक्चर दोस्तों सिर्फ पूरा समझने का है, ये कंसेप्ट, ये इकोनॉमिक्स है क्या, है ना। जब जानोगे यहाँ पे होता क्या है उसके बाद ही तो हम पूरी पढ़ाई कर पाएंगे। चलिए इनके डेफिनेशन से कुछ की पॉइंट्स आए थे, जिसमें पहले दोस्तों स्टडी ऑफ ऑर्डिनरी मैन। बिल्कुल इनका डेफिनेशन कहता है कि दोस्तों ये एक ऑर्डिनरी इंसान को पूरी तरह से स्टडी करते हैं, ये पूरे दिन भर में क्या करता है, ये कैसे करता है, क्यों करता है, आप ये सब स्टडी करते हो, ऐसा अल्फ्रेड मार्शल अंकल कहते हैं। उसके बाद दोस्तों economic is a behavioural behavioural science, यानी कि दोस्तों ये कहते हैं कि एक इंसान के जो इकोनॉमिक्स है ना, ये उसके बिहेवियर पे डिपेंड करता है कि वो ऐसा क्यों कर रहा है, कैसे कर रहा है, क्या जरूरत पड़ गई उसे ये करने की। ये कैसा है दोस्तों, ये बिहेवियर है कि ह्यूमन बीइंग का।
स्टडी <coughs> क्या है दोस्तों, स्टडी ऑफ मटेरियल वेलफेयर। इसका मतलब होता है दोस्तों, मैं देखिए इजी वर्ड में लिखा हुआ आपके लिए, मतलब आपके पास ऐसा सब कुछ है, having enough to live comfortably, इसको कहते हैं दोस्तों स्टडी ऑफ मटेरियल वेलफेयर। यानी कि दोस्तों एक आप बताओ ना यार, ये इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले क्यों करता है? अब दोस्तों आप ही मुझे बताओ, यहाँ पे क्या है दोस्तों, आप एक ह्यूमन बिहेवियर का बिहेवियर को स्टडी कर रहे हो, है ना। कौन कहता है ऐसा? अल्फ्रेड मार्शल अंकल। अब दोस्तों आप बताओ, एक ह्यूमन बिहेवियर कैसे एक अच्छा वे में कैसे बिहेवियर, बिहेवियर उसका करेगा, कैसे बिहेव करेगा, कब करेगा, आप बताओ। जब उसके पास रहने के लिए सब कुछ है भाई साहब, एकदम मजे से जी रहा है, उसके पास बहुत सारी प्रॉपर्टी है, बहुत सारा मतलब पैसा ही पैसा है, तो इसका बिहेवियर देखने में तो हाँ यार ये तो कितना खुश लग रहा है। लेकिन दोस्तों अब कोई लोअर क्लास वाला इंसान है, बेचारा मेहनत कर रहा है, पैसे नहीं उसके पास, वो दिन भर मेहनत करके पैसे कमा रहा है, दिन रात मेहनत कर रहा है, तो यहाँ पे उसका बिहेवियर चेंज हो जाएगा, उसका खर्चा करने का बिहेवियर चेंज हो जाएगा। लेकिन अब यही एक इंसान है जिसके पास सब कुछ है भाई, कुछ चाहिए ही नहीं जिंदगी में, है ना, ये तो एकदम किंग जैसा जिएगा, तो इसके बिहेवियर का भी, इसका जो बिहेवियर होगा वो भी कितना अलग होगा। तो ये थर्ड पॉइंट ऐसा हमें अल्फ्रेड मार्शल अंकल बता रहे हैं। उसके बाद देखिए दोस्तों चौथा पॉइंट है, economics is not a simply is not a simply study of a wealth. ये कह रहा है यहाँ पे इकोनॉमिक्स ना दोस्तों सिर्फ आपको वेल्थ के बारे में नहीं जानना है, ये वेल्थ आया कैसे, कमाया कैसे, किसने कमाया, क्यों कमाया, मतलब कि ह्यूमन बिहेवियर, इसको भी समझना है। ठीक है, हाँ सर ये तो हम समझे, याद रखना है, इसका आपको सिर्फ रीड करना है, ठीक है, लर्न वन मत कर जाना। हाँ, यहाँ से देखो, अगर आपके स्कूल वाले ना, आपके जो कॉलेज वाले, अगर उनको आपकी बैंड बजानी है ना, तो पक्का यहाँ से क्वेश्चन हो आएगा, है ना, कि मतलब ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा, पता है क्या, डेफिनेशन ऑफ इकोनॉमिक्स में explain the definition of Lionel Robbins, हाँ तब पता है क्या करना, आंसू निकाल देना भाई साहब, इतना हार्ड क्वेश्चन आ गया, ठीक है। लेकिन देखिए आपको ना हर एक डेफिनेशन के बारे में ना थोड़ा थोड़ा सा पढ़ के जाना है। अरे रीड कर लो ना यार, अभी आप मेरे को सुन के जा रहे हो, उसके बाद आपको क्या करना है सर, इसको रीड करना है, इजीली आएगा आपको समझ में, है ना, ठीक है। चलिए लास्ट डेफिनेशन पे चले। ये जो हमारे लॉयनल अंकल है, आइए जानते हैं ये क्या कहते हैं। इनने स्कैरसिटी ओरिएंटेड डेफिनेशन दिया था इकोनॉमिक्स के बारे में। अच्छा यहाँ पे ध्यान दीजिए यार, most popular definition of economics. Okay चलिए जानते हैं क्या बोला इनने। इनने अपने ये जो डेफिनेशन है इनकी अपनी फेमस बुक में दिया था, जिस बुक का नाम था an essay on the nature and the significance of economic science in कौन सी ईयर में, 1932 में नई डेफिनेशन दिया था इनके फेमस बुक में, कोई दिक्कत नहीं है। इनने दोस्तों स्कैरसिटी ओरिएंटेड डेफिनेशन के बारे में बात की थी, ठीक है सर, समझेंगे एक एक करके समझेंगे। इनने क्या डेफिनेशन दिया था सर, इनने दिया था कि इकोनॉमिक्स इज अ साइंस, हाँ हाँ ओके, स्टार्ट तो अच्छा लग रहा है डेफिनेशन का काफी, विच स्टडीज, अच्छा मतलब एक इकोनॉमिक एक साइंस है जो स्टडी करती है, किसको स्टडी करती है सर, ह्यूमन बिहेवियर को, ठीक है सर समझ रहे। ये क्या है दोस्तों, economics is a science which study human behaviour is, ये एक ऐसा रिलेशनशिप है between ends and scarce means which are alternative. बच्चा करा सर, ऊपर का था बहुत अच्छा समझा, नीचे का नहीं समझा सर, ठीक है। देखिए एंड का मतलब होता है दोस्तों वांट्स, आपकी वांट क्या है, है ना। वांट यानी कि सर क्या, आपकी इच्छा क्या है। मेरी इच्छा जैसे कि है मैं एक बहुत सक्सेसफुल इंसान बनूं, है ना, ये मेरी एक वांट है। मेरे पास बहुत सारी प्रॉपर्टी हो, मेरे पास बहुत सारे बच्चों का प्यार हो, मेरे बहुत सारे फॉलोअर्स हो, है ना, फॉलो करना है, ठीक है, Instagram पे। तो ये क्या है दोस्तों, ये मेरी वांट्स है। जैसे कहीं देखिए आपने ये वीडियो के बाद मेरे दस हजार फॉलोअर्स कर दिए, ठीक है, ऐसे बात एग्जाम्पल दे रहा हूँ यार। तो मेरे मन में ऐसा आएगा क्या, दस हजार हो गए बस, मेरी जिंदगी का अचीवमेंट पूरा हो गया, मुझे जिंदगी में कुछ नहीं चाहिए। नहीं ना, मेरे दिमाग में ये आएगा यार दस हजार हुआ है और मेहनत करके बहुत सारे कर लेता हूँ राहुल सर जितना, आएगा कि नहीं दिमाग में, है ना। तो बस ये दोस्तों हमारी वांट्स जो है ना, ये हमारी वांट्स दोस्तों अनलिमिटेड है, जितना मिले उतना कम। लेकिन ये चीज को पाने के लिए ना दोस्तों जो रिसोर्सेस है वो थोड़े से कम है, स्कैर्स है, स्कैर्स जिसे कहते हैं, कम यानी कि scarcity means which are alternative use. मतलब कि दोस्तों यहाँ पे अल्टरनेटिव यूज भी है, मतलब अगर आपको इस वे से नहीं आ रहा ना तो आप ये वे से भी ला सकते हैं। बच्चा कह रहा सर ये नहीं समझा, मतलब देखो अगर कोई बच्चा स्पोर्ट्स के फील्ड में अच्छा है तो स्पोर्ट्स के फील्ड के थ्रू पैसा लाएगा, अपने वांट्स को पूरी करने की पूरी कोशिश करेगा। अगर कोई बच्चा एजुकेशन रिलेटेड वीडियोस, अब वो क्या बोल रहा हूँ, फील्ड में अच्छा है तो एजुकेशन कंप्लीट करके उस फील्ड में आगे बढ़ के पैसे लाएगा। तो देखा अल्टरनेटिव यूज है, आप अल्टरनेटिव तरीके से पैसे तो कमा सकते हो और अपने वांट्स को, जो अनलिमिटेड वांट्स है ना, उसको पूरी मतलब कंप्लीट करने की कोशिश बिल्कुल कर सकते हो। तो मतलब दोस्तों अब हम ना यार फोर्थ डेफिनेशन पे इकोनॉमिक्स के, आपको क्या लगता है सबसे अच्छी किसकी? ऑब्वियसली इनकी, लायनल अंकल की सबसे बेस्ट डेफिनेशन थी, इसलिए इनको कहते हैं most popular definition of economics. अब देखो यार दोस्तों, अब आपको एग्जाम में ना अच्छे मार्क्स चाहिए, चाहिए कि नहीं? इकोनॉमिक्स का कोई क्वेश्चन आ जाता है और वो लोग जान पहले पूछते हैं कि इकोनॉमिक्स होता क्या है, अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाए what do you mean by economics ऐसा, तो आपको लिखना है डेफिनेशन में ये वाली definition of Lionel Robbins, Robbins explain about the economics as, फिर आपको ये डेफिनेशन लिखनी है, economics is a science which study, ठीक है, क्या ये डेफिनेशन ये तुम्हें याद करनी है, मैं चाहता हूँ तुम ये याद करो, बहुत आसान है। दिक्कत हो रही है दो तीन बार लिख के प्रैक्टिस कर लो, याद हो जाएगी अपने आप, है ना, ठीक है। ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, अगर आएगा ना इसमें से डेफिनेशन वाले क्वेश्चन में से, तो ये क्वेश्चन आएगा, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इस लेसन के इसमें, ठीक है। चलिए आसान है ना, कुछ दिक्कत नहीं आई। अब दो मिनट के कंसेप्ट को यहाँ पे समझते हैं और फिर इसको एंड करते हैं। बस दो मिनट, बच्चा नहीं जाना है आपको, सिर्फ दो मिनट चाहिए मेरे को आपका। दोस्तों देखिए ब्रांचेस ऑफ इकोनॉमिक्स, यानी कि दोस्तों इकोनॉमिक्स जो है ना ये दो तरीके से डिवाइडेड है। पहला है दोस्तों माइक्रो इकोनॉमिक्स और दूसरा है दोस्तों मैक्रो इकोनॉमिक्स। अब दोस्तों ये जो डेफिनेशन ये आया कहाँ से? ये आया था दोस्तों 1933 में आया था, और ये जो हमारे रैगनर अंकल है इनने बताया था, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। रैगनर अंकल ने 1933 में माइक्रो एंड मैक्रो के बारे में बताया, माइक्रो इकोनॉमिक्स मैक्रो इकोनॉमिक्स। अब आप दोस्तों माइक्रो एंड मैक्रो यहाँ से पूरे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक पढ़ते जाने वाले हो, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आपका असली गेम स्टार्ट होता है। अब तक तो हमने बच्चों वाली हरकत बात की है एकदम, है ना, वहां से एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि नहीं ये भी नहीं पता, लेकिन ये आपको जानना जरूरी था इसलिए मैंने आपको बताया, क्योंकि वहां से तो स्टार्ट होगा यार, समझाऊंगा कैसे, डायरेक्ट माइक्रो पे पहुंच जाऊं कुछ नहीं समझ आएगा। चलिए माइक्रो इसका लैटिन ग्रीक वर्ड है दोस्तों क्या है, माइक्रोस, और क्या है ये दोस्तों, मैक्रोस, ठीक है। चलिए ये तो कोई बात नहीं, फालतू की बात है। लेकिन दोस्तों ये जो माइक्रो इकोनॉमिक्स है, माइक्रो का मतलब समझिएगा एकदम छोटा, एकदम छोटा, दिखता ही नहीं है भाई साहब, तो इसे कहते हैं दोस्तों माइक्रो। और मैक्रो यानी कि सर वो जो छोटा है ना उससे थोड़ा सा तो बड़ा सर, इतना तो हम समझते। तो देखिए अब एक अगर हम वर्ड में समाप्त करें इस लेक्चर को, तो माइक्रो इकोनॉमिक्स यानी कि ये एक ऐसा इकोनॉमिक्स जो डील करता है with the behaviour of individual, और दोस्तों मैक्रो डील करता है विद द बिहेवियर ऑफ क्या ये एंटायर इकोनॉमी। अब ये जो दो वर्ड्स है ना, ये हम आगे के लेक्चर्स में सीखेंगे, आगे के क्लास में सीखेंगे, आगे की पूरी जिंदगी में सीखेंगे, जब जब हम इकोनॉमिक्स के बात करेंगे। इतना बड़ा कंसेप्ट है। अब यहाँ से आपका असली गेम होता है शुरू। तैयार एकदम है ना, इकोनॉमिक्स में अच्छा स्कोर करना है हमें, ठीक है। तो बस दोस्तों इस लेक्चर को अपन यहाँ पे एंड करते हैं। Lecture number one of lesson number one को हम यहाँ पे एंड करते हैं। मिलता हूँ आप सभी से लेसन नंबर, क्या बोल रहा हूँ मैं, लेक्चर नंबर टू में, ठीक है। आपका अटेंशन है कि नहीं ये चेक कर रहा था। हम्म, कब मिलूंगा लेक्चर नंबर टू में। चलिए फिर दोस्तों इस लेक्चर को एकदम प्यार बांटो, जो भी बच्चा अपना इकोनॉमिक्स सीखना चाहता था अपने सारे दोस्तों के साथ एकदम शेयर कर दो। भाई साहब तो इकोनॉमिक्स पढ़ना था ना, अच्छे लेवल से पढ़ना था ना, ये ले शेयर करना है, ठीक है। चलिए फिर दोस्तों इस लेक्चर को अपन यहाँ पे एंड करते हैं। मिलता हूँ आप सभी से नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए पढ़ाई कीजिए, मजा कीजिए, और वापस मिलते हैं JR Tutorials के चैनल पे, ठीक है। चलिए दोस्तों।